जिला हमिर्पूर के विविन विभागों विशेशकर जिला मुक्याले में लगबग 15 दिनों से पानी की गंबीर समस्या बनी हुई है लेकिन हमिर्पूर आईपेच विभाग कुम करनी नीन से जाक नहीं रहा है ये बात दिल हमिर्पूर उभोकता स्नंग्चन संगटन के अध रानी प्रकट करते हुए कहा कि हमिर्पूर में जनता पानी के लिए तरही तरही कर रही है लेकिन जिला पशाशन की तरफ से कोई भी ठोस कदम नहीं उठाए जा रहे हैं सुशीर शर्मा ने कहा कि इस वर्ष गर्मिया सुरू होते ही सरकार के नुमाइंदे और स्वें आई भूकता स्रंग्चन संगठन को दरजनों शिकायती आई प्यच विवाग के कारेपरनाली के बारे में मिल रही हैं कभी मटमेले पाने की आपूर्ती की जाती है तो कभी दो दो सब्ताह तक पानी आपूर्ती नहीं हो रही है शर्मा ने कहा कि जिला प्रसासन इस अंधरब मे आई प्यच विवाग के अधिकार्यों के साथ बैठक कर समस्य के निवारन के प्रती ठोस कदम उठाएगी शर्मा ने कहा कि आई प्यच विवाग यदि दो दिन के भीतर समस्य का समधान नहीं करता है तो दिहा मिरपूर उभूकतां स्रंग्शल संगठन के सदर से आई आसन के समक्ष धर ना देंगे। तो हम यह लोग यह सोचते हैं कि अगर इन्हों ने दो तीन दिन के अंदर इस समस्या के प्रती कोई ठोस कदम नहीं उठाया तो हम लोग यहां आईपेश विवाग के वाहर धरना देंगे। साथ में ही मैं आपको यह याद दिलादाना चाहता हूं कि जैसे ही गर्मिय शुरू हुई थी हमीरपूर जिला प्रसाशन के साथ मिलकर आईपेश विवाग के अधिकारियों यहां तक कि चुने हुए नुमाइंदों ने भी यह असवाशन दिया था कि हमीरपूर में जो है वो पानी की समस्या का बरसाथ आने से पहले पहले निदान कर दिया जाएगा और जो नई स्कीम है उसको शुरू कर दिया जाएगा और उन्हें यह भी कहा था कि हमारे पास बजट आ चुका है लेकिन अभी तक जो है वो समस्याजियों के त्वेंग बनी हुई है जितने भी आसवाशन दिये गए थे वो सारे जूटे निकले और कोई भी समस्याजा निदान नहीं हुआ है और हर्वर्स की तरह मटैला पानी जो है वो हमीरपूर और इसके आसपास के एक्षेत्रों में परोसा जा रहा है जिससे कही परकार की बीमारियां भी बर्सात हुई है उपर से पानी बर्सात बारी बर्सात हो रही है पानी आ रहा है लेकर पानी की स्प्लाई बिलकुल बंद है